नमस्कार बच्चों, मैं सुरुचि सामरिया आपका E-kaksha में स्वागत करती हूँ। आज आप मेरे साथ कक्षा चार का हिंदी विषय पढ़ रहे हैं। बच्चों, आओ सीखे भाग प्रथम आपकी पाठ्यपुस्तक का नाम है। आज हम हिंदी विषय में पढ़ रहे हैं पाठ तीन झीलों की नगरी, जो कि एक संस्मरण है। बच्चों, आज के पाठ में आप मेरे साथ झीलों की नगरी की सैर करने वाले हैं। क्या आप जानते हैं झीलों की नगरी किसे कहा जाता है? बच्चों, उदयपुर शहर को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ की झीलें बहुत अधिक सुंदर है। तो आज आप मेरे साथ इस पाठ में उदयपुर शहर का भ्रमण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारा पाठ झीलों की नगरी। बढ़ते हैं आगे। मैं कंकु हूँ, मैं उदयपुर में रहती हूँ। आइए आपको मैं झीलों की नगरी उदयपुर के बारे में बताती हूँ। उदयपुर नगर अरावली पर्वतमाला के बीच स्थित है। बच्चों, आज आपको उदयपुर के बारे में जो जानकारी दे रही है वह एक छोटी सी बालिका है आपकी तरह ही, जिसका क्या नाम है? जिसका नाम है कंकु। और कहाँ पर रहती है? बच्चों, यह उदयपुर शहर में रहती है। यह आपको उदयपुर शहर की सैर कराएगी। बच्चों, यह कह रही है कि उदयपुर नगर अरावली पर्वतमाला के बीच स्थित है, जिसके कारण बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। बढ़ते हैं आगे। इस नगर के चारों ओर झीलें ही झीलें हैं। पिछौला, स्वरूप सागर, फतेह सागर, उदय सागर, दूध तलाई, जना सागर आदि झीलें। इनके कारण ही तो उदयपुर को झीलों की नगरी कहा जाता है। बच्चों, उदयपुर शहरों के चार, उदयपुर शहर के चारों तरफ झीलें ही झीलें हैं। कौन-कौन सी झीलें हैं? देखिए, पिछौला झील है, स्वरूप सागर है, फतेह सागर है, उदय सागर है, दूध तलाई है, जना सागर है। इनके अलावा भी बहुत सारी छोटी-छोटी झीलें हैं। इन झीलों के कारण उदयपुर शहर बहुत सुंदर दिखाई देता है और झीलों की नगरी के नाम से इसको जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे। बरसात की ऋतु में तो इन झीलों की छटा और भी बढ़ जाती है। ये झीलें कश्मीर से होड़ करती हैं, अतः कई लोग इस नगर को राजस्थान का कश्मीर भी कहते हैं। बच्चों, जब बरसात का मौसम आता है, जब बारिश होती है, तो ये झीलें बहुत ही सुंदर दिखाई देती है, क्योंकि वर्षा के पानी से ये झील पूरी तरह से भर जाती है। इसके बाद इसकी सुंदरता और अधिक हो जाती है। बच्चों, अपनी सुंदरता के कारण ये झीलें कश्मीर की झीलों को टक्कर देती है, यानी लोग इनकी तुलना कश्मीर की झीलों से किया करते हैं। बच्चों, इस कारण से उदयपुर को राजस्थान का कश्मीर कहा जाता है। अगर आपको कभी मौका मिलता है तो आप लोग उदयपुर जाना और इनकी झीलों को देखकर आना। बच्चों, सचमुच ये बहुत अधिक सुंदर झीलें हैं। बढ़ते हैं आगे। फतेह सागर के बीच में बना है नेहरू उद्यान।
इन झीलों के पानी में ही जग निवास और जग मंदिर नाम के जल महल भी हैं। इन झीलों में पर्यटक नौका विहार का आनंद लेते हैं। बच्चों, नौका विहार का अर्थ होता है नाव से भ्रमण, यानी कि जब हम नाव में बैठकर घूमते हैं तब हम उसे नौका विहार कहते हैं। बच्चों, यहाँ पर कहा जा रहा है कि फतेह सागर जो झील है उसके बीचों बीच नेहरू उद्यान बना हुआ है और यहाँ पर हमें जल महल भी देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से जल महल? एक तो है जगनिवास, दूसरा है जग मंदिर। बच्चों, ये जल महल की तस्वीर है, आप लोग देखिए ये कितने प्यारे लग रहे हैं। बच्चों, जो भी पर्यटक यहाँ पर आते हैं वे नाव में बैठकर इन जल महलों को देखने के लिए जरूर जाते हैं। बढ़ते हैं आगे। रात्रि के समय जब यह उद्यान तथा ये महल विद्युत के प्रकाश में जगमगाते हैं तो इनकी शोभा देखते ही बनती है। बच्चों, उद्यान का अर्थ होता है बगीचा। बच्चों, दिन के समय तो ये सुंदर होते ही हैं, लेकिन जब रात के समय यहाँ पर प्रकाश किया जाता है, इन्हें प्रकाशित किया जाता है, तो ये बहुत अधिक सुंदर लगते हैं। आप इस चित्र में देखिए ये कितने सुंदर लग रहे हैं। बढ़ते हैं हम आगे। एक विशेष बात यह है कि ये झीलें इस प्रकार बनी हैं कि एक झील का पानी दूसरी झील में आता है, अतः ये झीलें जल संरक्षण का उत्कृष्ट उदाहरण हैं। बच्चों, उत्कृष्ट का अर्थ होता है श्रेष्ठ। बच्चों, ये जो झीलें हैं वह इस प्रकार से एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं कि जब बरसात होती है, वर्षा का पानी आता है, तो एक झील से होकर पानी दूसरी झील में चला जाता है और ये जल संरक्षण का बहुत ही उत्कृष्ट उदाहरण है। इस तरह का जल संरक्षण हमें कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। आगे बढ़ते हैं हम। इस झील में ही उत्तर की ओर एक सौर वेधशाला, जिसे कि हम कहते हैं सोलर ऑब्जर्वेटरी, भी बनी हुई है, जिसमें वैज्ञानिकों द्वारा सूर्य की गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है। बच्चों, सौर वेधशाला में क्या किया जाता है? सौर वेधशाला में हम सूर्य की छोटी बड़ी जितनी भी गतिविधियां होती हैं उनका हम अध्ययन करते हैं। हमें पता चलता है कि सूर्य ग्रहण कब होगा, सूर्य के तापमान में कमी हो रही है या बढ़ोतरी हो रही है। इन सब बातों का अध्ययन हम सौर वेधशाला में करते हैं। बढ़ते हैं आगे। उदयपुर नगर में कई ऐतिहासिक तथा दर्शनीय स्थल है। ऐतिहासिक यानी इतिहास से संबंधित रखने वाले, दर्शनीय यानी कि देखने योग्य है। पिछोला झील के किनारे महाराणा प्रताप के वंशजों का भव्य महल है। भव्य, भव्य का अर्थ होता है सुंदर। इसमें कांच का काम तथा चित्रकारी अद्वितीय है। बच्चों, जब आप उदयपुर जाएंगे घूमने तो वहाँ के महलों को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर जो काम किया गया है वह कितना सुंदर है। यहाँ पर कांच का काम किया गया है तथा सुंदर सुंदर चित्र बनाए गए हैं। बढ़ते हैं हम आगे।
फतेह सागर के किनारे पूर्व की ओर मोती मगरी नाम का एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल है। बच्चों, मोती मगरी उदयपुर शहर में अपना एक विशेष स्थान रखती है, क्योंकि इस मोती मगरी में ही महाराणा प्रताप की घोड़े चेतक पर बैठी हुई बहुत सुंदर प्रतिमा है। देखिए, पढ़ते हैं। इस पर चेतक घोड़े पर सवार महाराणा प्रताप की विशाल प्रतिमा है। उसी परिसर में महाराणा प्रताप के सहयोगी हकीम का सूरी, भामाशाह, भीलू राणा, पूंजा मन्ना झाला आदि की प्रतिमाएं भी है। बच्चों, वहाँ महाराणा प्रताप की प्रतिमा तो है ही, उनके साथ साथ उनके जो सहयोगी हैं जिन्होंने कि महाराणा प्रताप को सहयोग किया था, उन सभी की प्रतिमाएं वहाँ पर स्थापित है। देखिए, हकीम का सूरी, भामाशाह जिन्होंने कि अपनी पूरी संपत्ति महाराणा प्रताप को दे दी थी मुगलों के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए, भीलू राणा, पूंजा मन्ना झाला आदि इन सभी लोगों ने मुगलों के विरुद्ध महाराणा प्रताप का साथ दिया था। बढ़ते हैं हम आगे। ध्वनि प्रकाश कार्यक्रम के माध्यम से यहाँ मेवाड़ की गौरव गाथा को दर्शाया जाता है। बच्चों, यहाँ पर लाइट एंड साउंड प्रोग्राम होता है जिसके माध्यम से मेवाड़ की गौरव गाथा को दिखाया जाता है, जो कि बहुत सुंदर तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। इसमें दर्शकों में राष्ट्र प्रेम की भावना का संचार होता है। यहाँ दिन रात पर्यटकों का आना जाना बना रहता है। यहाँ जो भी पर्यटक आते हैं वह मोती मगरी देखने अवश्य जाते हैं। बढ़ते हैं हम आगे। फतेह सागर के पास ही उत्तर में स्थित एक पहाड़ी पर नीमच माता का सुंदर मंदिर है। यहाँ प्रतिदिन श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है, यानी श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रहती है। बढ़ते हैं हम आगे। इस पहाड़ी के पीछे ही प्रताप गौरव केंद्र बना हुआ है। बच्चों, क्या बना हुआ है? प्रताप गौरव केंद्र बना हुआ है। यहाँ महाराणा प्रताप की सत्तावन फीट ऊंची प्रतिमा है। यहाँ प्रताप की सत्तावन वर्ष की आयु में स्वर्गवास होने की याद दिलाती है। बच्चों, यहाँ पर जो महाराणा प्रताप की सत्तावन फीट ऊंची प्रतिमा है, क्या आप जानते हैं इस प्रतिमा की ऊंचाई सत्तावन फीट ही क्यों रखी गई है? क्योंकि महाराणा प्रताप सत्तावन वर्ष की आयु तक जीवित रहे थे। इसी बात को आधार बनाकर इस प्रतिमा की जो ऊंचाई है वह सत्तावन फीट रखी गई है। बढ़ते हैं हम आगे। यहाँ एक थिएटर भी है। इसमें महाराणा प्रताप के जीवन संघर्ष से जुड़ी एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी दिखाई जाती है। बढ़ते हैं हम आगे। इसके अतिरिक्त यहाँ कुछ और अन्य प्रतिमाएं भी लगी हैं, उनके साथ उनका संक्षिप्त परिचय भी मिलता है। यह एक प्रेरणा स्थल है जहाँ विशाल भारत गरिमा में राजस्थान तथा गौरवपूर्ण मेवाड़ का दिग्दर्शन होता है। बच्चों, यहाँ पर महाराणा प्रताप का तो हमें दर्शन मिलता ही है, इसके अलावा उनसे संबंधित जितने भी लोग हैं उन सबका परिचय भी हमें यहाँ देखने को मिलता है। यहाँ पर मीराबाई की भी मूर्ति लगी हुई है, यहाँ पर भामाशाह की मूर्ति भी लगी हुई है। इन सबका परिचय हमें देखने को मिलता है, जिसे कि पढ़कर हमें बहुत अच्छा लगता है। यह हमारे लिए एक प्रेरणा स्थल है, जिसमें कि हमें विशाल भारत, गरिमा में राजस्थान तथा गौरवपूर्ण मेवाड़ की झलक देखने को मिलती है। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक आओ सीखे भाग प्रथम के पाठ तीन झीलों की नगरी के प्रथम भाग का अध्ययन किया, जिसमें आपने उदयपुर शहर के प्रमुख स्थलों के बारे में जाना। बच्चों, बचे हुए स्थलों के बारे में हम इसके भाग दो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार बच्चों।